हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कैंजी और आज मैं जा रही हूँ कुछ स्पेशल बनाने के लिए, जो कि दो चीज़ है, combo है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल पहले हम बनाएंगे Paneer chilli. तो उसके लिए मैंने पनीर कट कर लिया, इसे फ्राई कर लेंगे थोड़ा। तेल हल्का सा इसमें डाल करके इसको पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। तो चलिए तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब इसमें पनीर डालते हैं। पनीर को बस ज़्यादा नहीं करना है, हल्का लाइट हल्का ब्राउन आ जाए फिर आप उसको फ्राई कर लो। उसके बाद फिर हम वेज चॉप करेंगे। तो सबसे पहले हम शिमला कट कर लेंगे, शिमला मिर्च इसे क्यूब्स में काट लेंगे, क्योंकि हम ज़्यादा इस पर अगर ज़्यादा छोटा काटेंगे तो ये गल जाएगा, तो आपको वेज वेजी का टेस्ट नहीं आएगा। तो इससे पहले हम क्यूब्स में कट कर लेते हैं। कट करने के बाद इसके जो बीज है उसको आप क्लियर कर लेना, मैं भी कर लूँगी। मैं आपको बता दे रही हूँ कि इसे अंदर से प्रॉपर साफ़ कर लेना, ठीक है। जैसे इसको मैं अभी क्लीन कर लूँगी कट करने के बाद। ऐसे इसको सारे को कट कर लो आप, ज़्यादा छोटा नहीं करना है आपको। ये आपको बस 10 मिनट में फटाफट ये रेडी होने वाला रेसिपी मैं बता रही हूँ। अगर आपको इवनिंग में भूख लगती है तो। अगर आपकी वेजिटेबल्स कटे हुए हैं तो आप और भी जल्दी बना लोगे इसे। ऐसे क्लीन कर लेना है सारे बीज को। इसके बाद ओनियन कट कर लेंगे हम। ओनियन को भी क्यूब्स में कट करना है, उसको अलग अलग कर लेना है ऐसे बिल्कुल। उसके बाद हमारा ये रेडी हो गया है। वेजिटेबल्स और पनीर को फ्राई करके हमने रेडी कर लिया है। अब इसको प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। इसे हमने हल्का सा हल्का सा रोस्ट करना है ओनियन को और शिमला मिर्च को। दो तीन हाथ पे हम इसे चला लेंगे। उसके बाद फिर हम इसे हल्का सा हल्का सा रेड होने देंगे, हल्का सा, ज़्यादा नहीं, मतलब हल्का अगर आपको फील हो जाए कि हाँ बस इसे इतना ही पकाना है तो अपने अकॉर्डिंग वो आप कर सकते हैं। आज ये जो मैं बता रही हूँ आपको ये सबके लिए है। कभी भी अगर आप लोग बैचलर भी रहते हो तो कभी मन करे आराम से इसे 10 मिनट में बनने वाला झटपट रेसिपी है। इसमें हमने ये टमाटर डाल दिया है। अब इसे थोड़ा सा एक दो हाथ और हम चला लेंगे। उसके बाद हम इसमें सोया सॉस डालेंगे चिंग्स का, जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हो, वरना आप नहीं भी डालोगे तो कोई बात नहीं है। मुझे पसंद है इसलिए मैं डाल रही हूँ। उसको इस दो ढक्कन में इसे लेके डाल दूँगी। इससे थोड़ा सा आपका कलर भी अच्छा हो जाएगा और ये काफ़ी टेस्ट बढ़ाता है थोड़ा।
इसमें अब तक मैंने जो भी रेसिपी बताई है, इसमें अभी चिंग्स का मैंने सोया सॉस डाला है और आगे मैं आपको बताऊंगी ये इसका जो मसाला है, ये है Paneer chilli मिक्स मसाला। ये दस रुपये में आ जाता है, आप कहीं से भी ऐसे परचेज़ कर सकते हो। और इसका एक पेस्ट बना लो, एक बाउल में डाल करके इसका पेस्ट बना लो ऐसे, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा ठीक चाहिए तो कम इसमें पानी डालो, अगर ज़्यादा चाहिए मसाला आपको ग्रेवी तो पानी ज़्यादा डाल सकते हो, दो पाउच भी यूज़ कर सकते हो आप। इसमें बिल्कुल नमक वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, इसमें ऑलरेडी सब कुछ डला हुआ है। ये इंस्टेंट बनने वाली चीज़ है। बस थोड़ा सा वेजिस वगैरह चॉप करके रखो और फ्राई करके रखो, पनीर फटाफट बन जाता है। तो इसे मैंने इस पेस्ट को मैं अब उसमें डाल दूँगी कढ़ाई में, जो हमने वेजिटेबल को वेजिटेबल्स को जो हल्का फ्राई करके रखा है, तो इसे अब डाल देंगे हम इसमें। उसके बाद थोड़ा सा इसको चला लेंगे और थोड़ा ठीक होने देंगे, क्योंकि हम ड्राई बना रहे हैं तो थोड़ा ठीक हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। ज़्यादा देर तक आप पका सकते हो अगर आपको थिक चाहिए तो, और कम चाहिए तो ग्रेवी वाला अगर चाहिए आपको तो थोड़ा कम भी इसको ये कर सकते हो, पका सकते हो। वैसे ये इंस्टेंट रेडी होने वाली चीज़ है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनने में। ये देखिए धीरे धीरे ये ठीक हो रहा है, तो इसमें हम अब थोड़ी ही देर में पनीर डाल देंगे। इसको पहले थोड़ा चला लेते हैं, उसके बाद इसमें हम अब पनीर डाल देंगे। पनीर डालने के बाद इसे दो तीन हाथ चला करके हम इसे निकाल लेंगे, फिर ये हमारा बन के रेडी हो जाएगा। इसे दो तीन हाथ चला लेंगे, क्योंकि हमें ड्राई चाहिए तो मैंने ज़्यादा पानी नहीं मिलाया है, तो ये ड्राई ही रहेगा। ये देख रहे हैं आप, बहुत टेस्ट। इसमें कुछ भी नमक वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, जैसे मैंने बताया आप वैसे बना लो। अगर आपका वेजिटेबल्स ऑलरेडी चॉप्ड होकर के रखा है तो आपको और कम टाइम लगेगा इसको बनने में। अब इसे हम निकाल लेंगे थोड़ा भून करके, एक दो हाथ हम इसे फिर एक बाउल में निकाल लेंगे और खाने के लिए ये तैयार हो गया है। बट इसके साथ मैं एक एक और चीज़ बना रही हूँ जिसकी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगी अभी। आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए, पहले इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। ठीक, ये हम निकाल लेंगे, इसे रख देंगे। उसके बाद फिर दूसरा प्रोसेस स्टार्ट करेंगे जो दूसरी डिश में बनाने जा रही हूँ। फिर हम साथ में खाएंगे दोनों। ये हमारा रेडी हो गया है, अब चलते हैं नेक्स्ट। ये है मेरी दूसरी dish, desi chowmein with sauce and veggies. तो चलिए इसे हम बनाते हैं और कैसे बनाते हैं हम आपको दिखाते हैं। ये हमने ब्लिंकिट से मंगाया था। इसके अंदर तीन पैकेट है, एक में नूडल्स है, इसमें नूडल्स है और मैं इसे पहले निकाल लूँ अच्छे से।
ये है हमारा चिल्ली ऑयल और ये वेजीज वाला पैकेट है। इसका प्राइस है थर्टी रुपीज़ जो कि हमने ब्लिंकिट से मंगाया है। ब्लिंकिट में आपको आसानी से ये मिल जाएगा। चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें पानी इसे गर्म करना पड़ेगा इसके लिए, नूडल्स को बॉईल करने के लिए। तो हम पानी गर्म कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है पानी इंडक्शन में मैंने चढ़ा दिया है। अपने अकॉर्डिंग आप पानी डाल के बॉईल कर सकते हो। पहले पानी को गर्म हो जाने दो। उसके बाद जब ये गर्म हो जाएगा तो हम उसमें नूडल्स डाल देंगे। पानी हमारा गर्म हो गया है। तो चलिए इसमें अब हम नूडल्स डाल देते हैं। इसे आराम से आप डाल दो और ये जब गल जाए तो फिर आप इसे निकाल लो। आप अपने हाथों से निकाल के चेक कर सकते हो, अगर ये गल गया तो हार्डली दस मिनट में ये बॉईल हो जाएगा, बॉईल होके पक जाएगा ये नूडल्स। इसे आप फिर निकाल लो। हमने पानी छान करके इसमें एक प्लेट में डाल करके इसको फैला करके फ़ैन के नीचे रख देंगे ताकि ये सारा पानी जो भी है इसमें बचा हुआ वो सूख जाए। उसके बाद आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। ये है वेजिस का पैकेट जिस जो हमने काट लिया है और इस पर हाफ़ कप पानी लेकर के फिर से बॉईल कर लेंगे और इसको डाल देंगे। तो चलिए पानी बॉईल हो गया है हमारा। अब हम उसे डाल देंगे वेजीज़ को और अच्छे से मिला करके, ये देखो, इसे हम डाल देंगे पहले। डाल दो आप और अपने हाथों से अच्छे से मिला लो, चम्मच से के साथ ही या फिर खुद से ऐसे हिला करके भी बर्तन आप इसे पाँच से छः मिनट तक बॉईल कर लो। उसके बाद क्योंकि ये हम हेल्दी बना रहे हैं तो इसमें हम सबसे पहले ऑयल डालेंगे कढ़ाई में और बहुत ही कम ऑयल डालेंगे। बिल्कुल ड्रॉप हाँ इतना ही डालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे और इसे थोड़ा सा गर्म करके हम इसमें जो नूडल्स हमने बॉईल करके रखा है, उसे हल्का फ्राई कर लेंगे। तो चलो, अब हम इसके पहले तेल को थोड़ा कढ़ाई में हम फैला लेते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सट सकता है कढ़ाई में, नूडल्स सटता ही है, आप लोगों को भी पता होगा। तो इसे फिर हम डाल देंगे इसमें। डालने के बाद इसे हम हल्के हाथों से चला लेंगे। थोड़ा सा इसे तल लेंगे हम पाँच से छः मिनट तक अच्छे से। और ये सट रहा है तो अगर घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे आराम आराम से धीमे धीमे आंच पे थोड़ा तल लो, फ्राई कर लो। लाइट फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं। आपके अकॉर्डिंग आपको ज़्यादा तेल पसंद है तो अभी हमने जो बॉईल करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। तो चलो हमने डाल दिया, इसे फिर से चला लेंगे एक बार मिक्स करके।
उसके बाद जो तीसरा पाउच था हमारे पास वो है आ, मैं दिखाती हूँ आपको चिल्ली ऑयल ये हम डाल देंगे। बस बिल्कुल ये थोड़ा सा ही है तो इसे हम डाल करके बस इसे पाँच से छः मिनट तक चला लेंगे और थोड़ा सा ड्राई कर लेंगे हम इसे। ड्राई करने के बाद ये रेडी हो जाएगा खाने के लिए, आप आराम से खा सकते हैं। बहुत इजी है, आप कहीं से भी अगर ब्लिंकिट से यूज़ करते हो ब्लिंकिट से मंगा लो, आपको नॉर्मल शॉप में भी ये मिल सकता है। शाम के स्नैक्स के लिए ये बहुत अच्छा है, इजी टू मेक। तो इसे हम बस अब अभी जो पानी इसमें है बचा हुआ उसे सुखा लेना है, थोड़ा ड्राई कर लेना है। उसके बाद ये खाने के लिए रेडी हो जाएगा। तो चलिए ये बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है, पानी भी सारा सूख गया, ड्राई हो गया है। अब इसे हम कुछ ही देर में प्लेट में सर्व करेंगे। तो आज जो है बहुत देखने में भी बहुत टेस्टी लग रहा है। आज हमारे पास दो डिश है, एक हो गया ये चाउमीन और इससे पहले मैंने बनाया था वेज Paneer chilli. तो चलिए सर्व करते हैं और खा के मज़ा लेते हैं। देखने में तो बहुत टेस्टी लग रहा है, मेरे मुंह में पानी आ रहा है। आप लोग बताना आप लोगों को कैसा लगा। और प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, लाइक करो, शेयर करो, प्लीज़ ढेर सारा प्यार दो, हमें आपके प्यार की ज़रूरत है। तो प्लीज़ ये देखिए चिल्ली भी रेडी है और इसमें हम थोड़ा मैंने चॉप करके रखा है कोरिएंडर लीव्स, तो मैं थोड़ा सा गार्निश कर लेती हूँ हल्का सा डाल के। मुझे उसकी खुशबू पसंद है इसलिए मैं आ, ये ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो नहीं भी, बट मुझे पसंद है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपसे, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मुझे सब्सक्राइब करिए, मुझे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Bye bye, take care, love you all.